राधे राधे दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। और आप सभी को एकादशी की तुलसी विवाह की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और सुबह का जो वीडियो गया था वो दोपहर तक का ही था, अभी हो रहा है शाम का टाइम, संध्या कर दिए हैं। और ये देखिए, ये दीपावली में जो लाइट वगैरह लगा था अभी तक लगा हुआ ही है, ये अभी नहीं निकाले हैं, अच्छा लगता है देखने में। तो अभी लेके बैठे हैं। ये देखिए, यह है शकरकंद, तो इसी का बनाएंगे अभी खीर। और इधर देखिए ये गन्ना है, केला है। ये गन्ना आज के दिन ये गन्ना खाना चाहिए, इसीलिए मंगवाए थे। तो चलिए बनाते हैं शकरकंद का खीर और रेसिपी शेयर करते हैं कैसे बनाते हैं हम। तो चलिए वीडियो में आगे बने रहिएगा।
तो शकरकंद को ना पानी से भी धो लिए हैं, चार पांच पानी से, और थोड़ा देर इसको पंद्रह बीस मिनट के करीब इसको पानी में डाल के रख दिए थे ताकि इसमें जो भी मिट्टी वगैरह रहे वो फूल जाए अच्छे से। तो इसको धो लिए हैं, उसके बाद इसको छीलते हैं और इस चाकू से ही इसको घस घस के छील लेंगे। और आप चाहे तो पीलर की सहायता से भी इसे छील सकते हैं, लेकिन बहुत मोटा छिलका निकल जाता है उससे, तो इससे भी अच्छा ही छिला जा रहा है। और पतला छिलका होता ही है शकरकंद का। तो बस इसको छीलते हैं और छीलने के बाद ना इसको पानी में ही डायरेक्ट रखते जाना है ना, अगर खुला रखेंगे इसे बिना पानी के तो पूरा काला पड़ जाता है ये शकरकंद, तो इसलिए पानी में रख रहे हैं छील छील के। और ये टोटल आधा के जी है, तो इतना तो नहीं बनाए थे, इसमें चार पांच हम छोड़ दिए थे, आधा के जी से कम का ही बनाए थे खीर। और ये एकदम बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में। और पहली बार ही हम बनाए हैं और एकदम परफेक्ट बनकर तैयार भी हुआ था और टेस्ट भी एकदम गजब का था इसका। तो इसको देखिए कद्दूकस कर रहे हैं, छील लिए हैं अच्छे से और रगड़ रगड़ के धो लिए, इसमें कुछ भी नहीं है अब। और इसको पानी में ही कद्दूकस कर रहे हैं, खुला करेंगे तो काला पड़ने लगता है तुरंत, तो इसीलिए पानी में कद्दूकस करके रख लिए हैं। और इधर तीन चार जो बचा था उसको ना उबलने के लिए चढ़ा दिए। इधर देखिए उबल रहा है वो भी। और थोड़ा सा मूंगफली भून लेते हैं क्योंकि फलहार है तो यही सब खाना पड़ेगा और तो कुछ खाते नहीं हैं। और इस एकादशी में ना ये वाले एकादशी में केला, गन्ना और शकरकंद, आलू यही सब ज़्यादातर खाया जाता है। आप साबूदाना वगैरह भी खा सकते हैं। तो मेरा शकरकंद का खीर हो जाएगा तो हम साबूदाना नहीं बना रहे हैं अभी, सिर्फ शकरकंद का खीर से ही बस हो जाएगा। तो मूंगफली भी भून लिए हैं और कढ़ाई में डाले थोड़ा सा घी। उसके बाद ये काजू बादाम को बड़े बड़े साइज़ में काट लिए हैं। इसको भी ना हल्का सा गुलाबी कलर होने तक इसको भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, एकदम हल्का सा, आधा मिनट के करीब बस डाले और ज़रा सा भून के निकाल लिए हैं। देख सकते हैं इसका कलर।
और इसी घी में ये कद्दूकस किया हुआ शकरकंद डाल देते हैं। और जब कढ़ाई में घी डाल रहे थे, उसी टाइम हम इसको पानी से निकाल के छन्नी में रख दिए। ज़्यादा देर ये खुला नहीं रहा है बिना पानी का, नहीं तो पूरा एकदम ये काला पड़ जाता शकरकंद। तो अब इसको भूनते हैं और वो शकरकंद भी उधर मेरा उबल ही गया है, एकदम कम कर दिए हैं गैस अभी। तो इसको भूनते हैं और ना एकदम बहुत ही जल्दी ये बनकर तैयार हो गया था पंद्रह मिनट के करीब में ही। तो देखिए अब इसको ढक देंगे, इसको मिला के घी के साथ और ढक दिए हैं और दो तीन मिनट ही ढके हैं करीब। और ये देखिए अच्छे से एकदम पूरा इसका कलर चेंज हो गया और पक भी गया है ये, एकदम पतला पतला तो है ही, आधा ये एकदम पक चुका है। इसका टेक्सचर से आप लोगों को पता चल रहा होगा, देखिए पूरा एक जगह इकट्ठा होने लगा है। और ना कढ़ाई से जो बादाम वगैरह निकाले ना, काजू और बादाम ऐसे तो घी ना थोड़ा सा नीचे टपक गया तो स्लिप कर रहा था कढ़ाई तो इसलिए हमको पकड़ के चलाना पड़ रहा है। तो देखिए पूरा पक चुका है ये। तो अब दूध भी उधर साइड में चढ़ा दिए हैं, दूध भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो सारा शकरकंद डाल दिए और अच्छा सा गुलाबी होने तक शकरकंद को भूने हैं और एक अच्छा सा सुगंध आ रहा है इससे खुशबू सौंधा सौंधा सा। और ऐसा खुशबू रहता है ना तो एकदम पहले ही इसका सुगंध से ही खाने का मन करने लगता है। तो अभी शकरकंद सारा डाल दिया और एकदम ये दस मिनट में बनकर तैयार हो गया। बहुत जल्दी बन जाता है और साबूदाना का खीर तो उसमें टाइम लगता है बनने में, लेकिन ये ना एकदम बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो गया। और एक कटोरी ये खा लेने से बस हो गया, उसके बाद हम कुछ भी नहीं खाए थे, मूंगफली सब वैसे ही पड़ा रह गया, कुछ भी नहीं खाए। और बच्चों ने भी यही खाया, सभी लोगों का इसी से पेट भर गया था। और देखिए अच्छे से पक गया है, चम्मच से ऐसे मैश करने से वो पूरा मैश हो जा रहा है शकरकंद। तो इसमें भुना हुआ डाल दिए हैं ये बादाम, काजू और थोड़ा सा चीनी डाल दिया। शकरकंद तो मीठा होता ही है तो चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, कितना मीठा पसंद है। तो मेरा खीर तो बन चुका है और चीनी डाल के मिक्स करके अच्छे से रख दिए उसको, गैस बंद कर दिए हैं। और ये देखिए अभी आए हैं ड्यूटी से और उधर से प्रसाद लेते हुए आए हैं क्योंकि उनके भैया गए थे गाँव। तो छठ पूजा था तो मेरी सासू माँ ही करती है, मेरे घर में छठ होता है। हम लोग नहीं जा पाते हैं, बच्चों को छुट्टी नहीं मिल पाता है इसीलिए। और ये तो दुर्गा पूजा में गए ही थे तो बार बार कंपनी काम से भी छुट्टी नहीं मिलता है, इसलिए नहीं जा पाते हैं। तो इनके भैया गए थे तो वहीं से देखिए प्रसाद सासू माँ भिजवाई है, ये ठेकुआ है और ये कसारो है, चावल के आटे से बनता है, यही सूप में चढ़ाया जाता है। छठ पूजा का प्रसाद हम लोग का यही रहता है। और कुछ आम का अचार है, वो सब भिजवाई है गाँव का। तो और ये देखिए ना मंगवाए हैं छेना, वहाँ बिहार साइड का ये छेना, पूरा रस इसका इसके कवर में ही सूख चुका है, क्योंकि टाइम लगता है आने में, अठारह बीस घंटे का रास्ता पड़ जाता है तो उतना देर में पूरा रस इसका निकल जाता है। तो ये देखिए छेना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहता है उधर का छेना, यहाँ पे मिलता है लेकिन वैसा टेस्ट नहीं आता है इधर में। और ये देखिए आप लोग मुँह मीठा करिए बिहार साइड का छेना से, और ये साउथ में इधर ऐसा वाला नहीं मिलता है, इसलिए गाँव का मिठाई का याद आता है।
उधर का तो कोई भी चीज़ का बात ही अलग है, खाना बोलिए या कुछ भी, इधर में वो ऐसा टेस्ट है ही नहीं। लेकिन फिर भी जैसा जो है खाते हैं। और इधर सारा सामान को निकाल कर रख दिए और मेरा खीर भी इधर हो गया था तैयार। तो निकाल लिए हैं प्लेट में खीर को और ऊपर से सजा देते हैं एक दो काजू से और बादाम से, देखने में अच्छा लगे। और ये जब तक ठंडा होते जाएगा ना धीरे धीरे तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा होते जाएगा। तो आप लोग भी बनाकर ट्राई कर सकते हैं। अगर एक कटोरी खा लें तो एनर्जी बिल्कुल एकदम बनी रहती है इससे, क्योंकि हम इस बार ट्राई किए, खाए। और इसके साथ दो केला लिए थे बस और कुछ भी नहीं। तो यही था मेरा आज का फलहार और कुछ भी नहीं, नमक वगैरह नहीं खाते हैं हम लोग। तो बस यही था वीडियो। अगर वीडियो आप लोगों को ज़रा सा भी पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे जो भी नए आते हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट में बताइएगा। Bye bye, Radhe Radhe.